ये क्लास उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है जो मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करते हैं, चाहे वो आपका MPPSC हो, एमपी का आप देखिए कि शिक्षक भर्तियां होती रहती है, पुलिस कांस्टेबल के लिए होता रहता है, एसआई दरोगा के लिए होता है, पटवारी के लिए, जेल प्रहरी के लिए, इस तरह के अनेकों एग्जाम आपके मध्य प्रदेश में होते हैं। और इन सब के अगर आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखेंगे ना, तो आपको देखने को मिलेगा कि जो मध्य प्रदेश में वर्तमान में घटनाएं घटती रहती है उनसे क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं आपकी परीक्षा में। इसे आप लोग मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स कह देते हैं, यानी कि करंट की घटनाएं। एक बार पहले आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और भारत में आप लोगों को ये अपना प्यारा क्या आपका मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है। और आप देखेंगे कि आगे चलकर 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके ही आपका छत्तीसगढ़ राज्य बना था। और जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था, क्षेत्रफल में भारत में सबसे बड़ा राज्य आपका मध्य प्रदेश था। अब आप देखेंगे छत्तीसगढ़ अलग हो गया तो राजस्थान पहले पर है, मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल में नंबर दूसरे पर है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल देखें तो आप देखें 3,08,245 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ विधानसभा में आप देखें 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 29 सीटें देखने को मिल जाएंगी। ये आप देखिए मध्य प्रदेश का केवल map है। ये मुरैना सबसे उत्तर में देखने को मिलेगा, सबसे दक्षिण में बुरहानपुर, सबसे पश्चिम में आप देखिए अलीराजपुर और सबसे पूर्व में सिंगरौली। ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए तो हम लोग पहली घटना को देखते हैं। हाल ही में अमेरिका के लॉस वेगास में हुए यूएस कराटे चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश की सुप्रिया जाटव ने स्वर्ण और कांस्य पदक अपने नाम किया है। ये कहाँ हुए? अमेरिका के लॉस वेगास में यूएस एक कराटे चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश की सुप्रिया जाटव ने स्वर्ण पदक और कांस्य पदक अपने नाम किए हैं। वह कराटे मिक्स इवेंट में स्वर्ण पदक जीतने वाली देश की पहली कराटे एथलीट बन गई हैं। और भोपाल की है सुप्रिया जाटव, इन्होंने अमेरिका के लॉस वेगास में स्पर्धा में के मिक्स इवेंट में स्वर्ण पदक और सीनियर एथलीट 61 किलोग्राम भार वर्ग की व्यक्तिगत कुमिते फाइट में जापान की एथलीट को शिकस्त देकर कांस्य पदक जीता है। और प्रदेश स्तर पर एकलव्य और विक्रम अवार्ड से सम्मानित है सुप्रिया। अभी तक कराटे चैंपियनशिप में 6 इंटरनेशनल गोल्ड, 22 नेशनल गोल्ड सहित आप देखिए कि टोटल 37 मेडल अपने नाम कर चुकी है। कितने? 37।
अगली खबर है आपकी 4 मई 2022 को विषाणु रोग रहित आलू बीज उत्पादन के लिए एरोपोनिक विधि का भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और मध्य प्रदेश सरकार के साथ दिल्ली में अनुबंध हुआ है। और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में ने हवा में आलू के बीज उत्पादन की यह अनूठी तकनीक विकसित की है। अभी आप देखते हैं कि जमीन में आलू उगते थे, लेकिन अब आप देखिए टमाटर के जैसे उग सकते हैं। मध्य प्रदेश के उद्यानिकी विभाग को इस तकनीक का लाइसेंस देने के लिए यह अनुबंध किया गया है और अनुबंध के अनुसार ग्वालियर में प्रदेश की पहली एरोपोनिक तकनीक आधारित लैब स्थापित होगी। और मध्य प्रदेश के उद्यानिकी खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के मंत्री हैं भारत सिंह कुशवाहा ने कहा है कि एरोपोनिक तकनीक आलू बीज की जरूरत को काफी हद तक पूरा करेगी और किसानों की आय को दुगना करने में यह तकनीक कारगर भूमिका निभाएगी। और आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश आलू का छठा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है और प्रदेश का मालवा क्षेत्र आलू उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाता है। प्रदेश में प्रमुख आलू उत्पादक इंदौर क्षेत्र इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन, देवास, शाजापुर, भोपाल तथा प्रदेश के अन्य छोटे क्षेत्र छिंदवाड़ा, सीधी, सतना, रीवा, राजगढ़, सागर, दमोह, छिंदवाड़ा, जबलपुर, पन्ना, मुरैना, छतरपुर, विदिशा, रतलाम और बैतूल है। प्रदेश के उद्यानिकी आयुक्त ई रमेश कुमार ने कहा है कि मध्य प्रदेश को लगभग 4 लाख टन बीज की आवश्यकता है और जिसे 10 लाख मिनी ट्यूबर उत्पादन क्षमता वाली इस तकनीक से पूरा किया जाएगा। ग्वालियर में एक जिला एक उत्पाद में आलू फसल का चयन किया गया है। और याद रहे एरोपोनिक के जरिए पोषक तत्वों का छिड़काव मिस्टिंग के रूप में जड़ों में किया जाता है और पौधे पौधे का ऊपरी भाग खुली हवा और प्रकाश में रहता है। एक पौधे में से औसत 35 से 40 मिनी कंद और 3 से आप देखें 10 ग्राम प्राप्त किए जाते हैं। चूंकि मिट्टी का उपयोग नहीं होता है इसलिए मिट्टी से जुड़े रोग नहीं होते हैं इसमें, तो ये भी देखने को मिलेगा। नई नई तकनीकी आती रहती है। अगली खबर है 6 मई 2022 को मध्य प्रदेश की खेल एवं युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने भोपाल में 12वीं senior national women hockey championship 2022 का शुभारंभ किया है। और याद रखिए एक और बात आपको बता दूं, इससे पहले हम लोग अप्रैल तक, जनवरी 2022 से लेकर अप्रैल 2022 तक की सभी महीने के करंट अफेयर जो घटनाएं घटी उन्हें हम लोग देख चुके हैं। मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स 2022 के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई, उसी में सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और इस चैंपियनशिप में मेजबान मध्य प्रदेश सहित देश की 27 टीमें भाग ले रही हैं और ये मई महीने का है, मई 2022 की। इसमें चंडीगढ़, बिहार, हरियाणा, असम, बंगाल, पंजाब, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तराखंड, झारखंड, आंध्र प्रदेश, पुदुचेरी, कर्नाटक, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, गोवा, गुजरात, केरल, तेलंगाना, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश की टीमें शामिल हैं।
और चैंपियनशिप में इन टीमों को आठ पूलों में बांटा गया है और पूल ए में मध्य प्रदेश, चंडीगढ़, बिहार और पूल बी में हरियाणा, असम, बंगाल शामिल है। पूल सी में पंजाब, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा और पूल डी में महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तराखंड शामिल है। और झारखंड, आंध्र प्रदेश और पुडुचेरी को पूल ई में रखा गया है, जबकि कर्नाटक, तमिलनाडु, अरुणाचल प्रदेश, अंडमान निकोबार को पूल एफ में रखा गया है। पूल जी में उत्तर प्रदेश, दिल्ली, गोवा, गुजरात, पूल एच में उड़ीसा, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश को शामिल किया गया है। और बारहवीं senior national women hockey championship 2022 का फाइनल मैच 17 मई को खेला जाएगा। कब? 17 मई को। और मुझे लगता है कि आप लोग पढ़े लिखे हैं तो इतना तो कॉमन सेंस लगा लेते हैं कि हम लोग किस महीने का करंट अफेयर्स कवर कर रहे हैं। ठीक है, अगली खबर है 8 मई 2022 की। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने परसवाड़ा में रानी दुर्गावती की प्रतिमा का अनावरण करने के साथ ही आयुष स्वास्थ्य मेले के शुभारंभ समारोह को संबोधित किया है। और इस अवसर पर आप देखेंगे, इस अवसर पर उन्होंने आयुष मेलों और और शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय जबलपुर के छात्रों द्वारा किए गए योगाभ्यास प्रदर्शन की भी तारीफ की है। और साथ ही यह भी कहा है कि सिकल सेल के मरीजों की पहचान कर उनके समुचित इलाज के लिए प्रदेश के 21 विद्यालय विश्वविद्यालयों को पांच-पांच गांव देकर वहां के परिवारों की स्वास्थ्य जांच करने का कार्य सौंपा सौंपा है। वहीं राज्य मंत्री रामकिशोर कावरे ने बताया कि इन आयुष स्वास्थ्य मेलों के माध्यम से जनजातीय बहुल क्षेत्रों की वन औषधि औषधियों की मार्केटिंग कर रोजगार दिलाया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा है कि प्रदेश के में सिकल सेल से पीड़ित परिवारों को राज्य सरकार पेंशन की सुविधा दे रही है और प्रदेश में जन सामान्य में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए करीब 4 करोड़ लोगों को त्रिकटु चूर्ण वितरित किया गया है। और प्रदेश में आप देखेंगे कि तीन सौ बासठ वेलनेस सेंटर बनाकर तैयार किए किए गए हैं और इनमें 1500 लोगों को योग प्रशिक्षक बनाकर रोजगार देने की व्यवस्था भी की गई है और साथ की गई है। साथ ही प्रदेश के आयुष ग्राम पे में प्रत्येक परिवार के हर सदस्य का स्वास्थ्य परीक्षण कर उनका स्वास्थ्य कार्ड बनाया जा रहा है। और याद रहे, रानी दुर्गावती गोंड शासिका थी जिन्होंने मालवा के शासक बाज बहादुर को पराजित किया था। और रानी दुर्गावती ने आसफ खां के नेतृत्व में नेतृत्व वाली मुगल सेना से लड़ते हुए वीरगति प्राप्त की थी। क्या वीरगति प्राप्त की थी। अगली खबर है आपकी 9 मई 2022 को दुबई में अरब ट्रैवल मार्केट प्रदर्शनी में संयुक्त अरब अमीरात में भारत के महावाणिज्य दूत अमनपुरी और रूपेंद्र बराड़ अतिरिक्त महानिदेशक पर्यटन मंत्रालय और भारत सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के पवेलियन का उद्घाटन किया गया है। और इसमें आप देखिए मध्य प्रदेश के पवेलियन में चल रहे आयोजन के दौरान अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों के समक्ष राज्य की संस्कृति और समन्वय समृद्ध वन्य जीवन का प्रदर्शन किया जा रहा है। और मध्य प्रदेश पर्यटन विभाग के प्रमुख सचिव और मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड के प्रबंध निदेशक शिव शेखर शुक्ला ने बताया कि मध्य प्रदेश में पर्यटन को प्रोत्साहन करने हेतु प्रोत्साहित करने हेतु पिछले वर्ष पर्यटन विभाग द्वारा यूएस, यूके, यूरोप, चीन, मध्य पूर्व और ऑस्ट्रेलिया में एक अभियान शुरू किया गया था। और एटीएम 2022 का उद्घाटन अंतर्राष्ट्रीय यात्रा और पर्यटन का भविष्य विषय के साथ किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय यात्रा और पर्यटन का भविष्य। और पर्यटन क्षेत्र हमारी अर्थव्यवस्था में बड़ा योगदान भी देता है।
यह पूरे मध्य पूर्व क्षेत्र में आउटबाउंड और इनबाउंड पर्यटन पेशेवरों के लिए एक मंच के साथ साथ सबसे बड़े यात्रा और पर्यटन आयोजनों में से एक है, जो प्रत्येक वर्ष दुबई में आयोजित किया जाता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 10 मई 2022 को मध्य प्रदेश के एमएसएमई सचिव पी नरहरि ने बताया कि मध्य प्रदेश स्टार्टअप कॉन्क्लेव 2022 इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में 13 मई को आयोजित किया जाएगा और तीन सत्रों में होने वाली इस कॉन्क्लेव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अंतिम सत्र में वर्चुअली जुड़कर मध्य प्रदेश की स्टार्टअप नीति और पोर्टल का शुभारंभ कर सत्र को संबोधित भी करेंगे, वर्चुअल यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए। वहीं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा मध्य प्रदेश की चुनिंदा स्टार्टअप्स की सफलता की कहानियों का संग्रह जारी किया जाएगा और इनमें तीन घटक सम्मिलित होंगे, जिनमें आप देखिए sectoral section, startup startup expo और प्रधानमंत्री की वर्चुअल उपस्थिति में स्टार्टअप नीति का शुभारंभ होगा। और इसके विभिन्न सत्रों में निम्नलिखित गतिविधियां होंगी। इसमें आप देखिए स्पीड मेंटरिंग मेंटरिंग सत्र में एमपीटीआईई के सहयोग से स्टार्टअप्स, शैक्षणिक संस्थानों और तथा स्टार्टअप स्पेस के प्रमुख लीडर्स मिलेंगे और संवाद करेंगे। फंडिंग सत्र में आप देखें स्टार्टअप और संभावित उद्यमी टीयर वन, टीयर टू शहरों में फंडिंग के विभिन्न तरीकों पर संवाद करेंगे। और पिचिंग सत्र में स्टार्टअप निवेशकों के साथ सहयोग के अवसर पर चर्चा और फंडिंग के लिए अपने आइडिया को प्रस्तुत करेंगे। स्टार्टअप के इकोसिस्टम सपोर्ट सत्र में प्रतिभागी यह जानेंगे जानेंगे कि उनकी ब्रांड वैल्यू कैसे बढ़ाई जाए और एमपी स्टार्टअप इकोसिस्टम को कैसे बढ़ावा दिया जाए। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है आपकी 11 मई 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्री महाकाल महाराज मंदिर परिषद के विस्तार परियोजना के कार्यों की समीक्षा बैठक में परियोजना के प्रथम चरण के कार्यों को 20 मई तक पूर्ण करने का निर्देश दिया है, पूरा करने का। और आप देखेंगे कि मुख्यमंत्री चौहान साहब ने 90% से अधिक लेकिन 100% से कम भौतिक प्रगति वाले कार्यों को एक सप्ताह में पूर्ण करने का निर्देश दिया है। और वर्तमान में आप देखिए नरसिंह घाट पंपिंग स्टेशन तथा पाइपलाइन क्षिप्रा नदी से रुद्र सागर और रुद्र सागर के कैचमेंट क्षेत्र में सीवर लाइन श्री महाकालेश्वर मंदिर परिषद के लिए आकर्षक लाइटिंग और साउंडिंग साउंड सिस्टम के कार्य पूर्ण हो चुके हैं। और महाकाल का मंदिर आप लोग उज्जैन में देखते हैं ना, वहीं की बात हो रही है जहां कुंभ का मेला लगता है, आप देखते हैं। अन्य प्रमुख कार्यों में महाकाल महाराज मंदिर परिषद के विकास योजना के प्रथम चरण में तिरानवे प्रतिशत, पार्किंग भूमि विकास में पंचानवे प्रतिशत, महाकाल द्वार तथा रामघाट प्राचीन मार्ग के संरक्षण कार्य का पंचानवे प्रतिशत। ऐतिहासिक मंदिर, मंदिरों एवं विरासतों पर सौंदर्यीकरण के लिए आवश्यक लाइटिंग का कार्य अंठानवे प्रतिशत पूरा हो गया है। और उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर भारत के बारह प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंगों में से एक है और श्री महाकाल महाराज मंदिर परिसर विस्तार परियोजना के तहत परिसर का विस्तार एवं अन्य कार्य किया जा रहा है। और विस्तार के बाद मंदिर क्षेत्र आठ गुना बढ़कर तेईस दशमलव जीरो पांच हेक्टेयर हो जाएगा, ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये बारह मई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और मंत्रिपरिषद ने आप देखेंगे तेईसवीं और पच्चीसवीं वाहिनी विश्वल भोपाल परिसर में पचास बेड का सर्व सुविधा युक्त पुलिस चिकित्सालय बनाए जाने के लिए बारह करोड़ इक्यावन लाख इक्यासी हजार रुपए और चिकित्सा के लिए छियालीस मानव संसाधन के पदों के सृजन उस पर पांच वर्षों में होने वाले व्यय चौबीस करोड़ अंठावन लाख इकतालीस हजार रुपए की कार्य योजना को स्वीकृति प्रदान की है। और मंत्रिपरिषद द्वारा लाडली लक्ष्मी योजना को विस्तारित रूप स्वरूप में संचालित करने के लिए लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के संबंध में महिला बाल विकास विभाग के आदेश का अनुसमर्थन भी किया है। क्या किया है? अनुसमर्थन भी किया है। और इसमें आप देखिए लाडली लक्ष्मी दिवस उत्सव के रूप में राज्य, जिला एवं ग्राम पंचायत स्तर पर प्रतिवर्ष दो मई को आयोजन किए जाने, ग्राम पंचायतों को जिला स्तर से लाडली लक्ष्मी फ्रेंडली घोषित किया जा कर, घोषित करना और लाडली बालिकाओं को कक्षा बारहवीं के बाद स्नातक अथवा व्यवसायिक पाठ्यक्रम में पाठ्यक्रम अवधि न्यूनतम दो वर्ष प्रवेश लेने पर पच्चीस हजार रुपये की प्रोत्साहन राशि दिया जाना, लाडली बालिकाओं को उच्च शिक्षा का शिक्षा शुल्क शासन द्वारा वहन करना शामिल है। और मंत्रिपरिषद द्वारा एमएसएमई विकास नीति 2021 के अनुक्रम में फर्नीचर, खिलौने और उनसे संबंधित मूल्य श्रृंगार के उत्पादों की विनिर्माण इकाइयों के लिए विशिष्ट वित्तीय सहायता प्रदान करने का निर्णय भी लिया गया है इसमें। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। आगे आप देखेंगे 11 मई 2022 को मध्य प्रदेश में रतलाम जिले के बिलपांक स्थित विरूपाक्ष महादेव मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए सांसद गुमान सिंह डामोर की अध्यक्षता में बैठक आयोजित की गई है। और बैठक में रतलाम के कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम द्वारा मंदिर के विकास मास्टर प्लान का प्रेजेंटेशन दिया गया है। और मास्टर प्लान के अनुसार मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए मंदिर के बाहर भव्य प्रवेश द्वार बनेगा और साथ ही धर्मशाला, यज्ञशाला, सुरक्षा केबिन, पार्किंग, सुविधा घर, विश्राम स्थल, दुकानों आदि को भी विकसित किया जाएगा। और इसके अतिरिक्त आप देखें लैंडस्केपिंग के साथ साथ पूरे परिसर को रासायनिक उपचार से साफ व मजबूत बनाया जाएगा। और याद रहे पंचायत शैली में निर्मित यह मंदिर, पंचायतन शैली में निर्मित यह मंदिर परमार, गुर्जर, चालुक्य की सम्मिश्रित वास्तु शैली का अनुपम उदाहरण है। और यह भी आप देखें मंदिर निर्माण के संबंध में अभी तक प्रमाण प्रमाण उपलब्ध नहीं है, किंतु उन्नीस सौ चौसठ में बिलपांक में की गई खुदाई में मिले अभिलेख के आधार पर पता चलता है कि इसका जीर्णोद्धार संवत ग्यारह सौ अंठानवे में गुजरात के राजा सिद्धराज जयसिंह द्वारा करवाया गया था।
ये सब आप लोग इतिहास में पढ़ते भी होंगे, पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं? अगली खबर 13 मई 2022 को मुख्यमंत्री ने जनजातीय युवाओं के लिए संसदीय संकुल परियोजना का तहत भोपाल में देश के पहले ग्रामीण जनजातीय तकनीकी प्रशिक्षण का शुभारंभ किया है। और संसदीय संकुल परियोजना में ग्रामीण जनजातीय युवाओं को तकनीकी प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा और यह प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रयोग के तौर पर सर्वप्रथम मध्य प्रदेश में शुरू किया गया है। और इसके तहत युवाओं को दो माह की अवधि के प्रशिक्षण से स्वयं का व्यवसाय प्रारंभ करने और अन्य क्षेत्रों में रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे। और प्रथम स्टेज में चरण में आप देखें प्रायोगिक परियोजना के रूप में भारत के छह राज्यों, जिसमें मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, उड़ीसा से चयनित सत्रह जिलों के सत्रह समूह के लगभग 250 लाभार्थी इसमें शामिल होंगे। और याद रहे, जनजातीय क्षेत्रों में रोजगार के अवसर बढ़ाने पर चर्चा हेतु 40 सांसदों का दो दिवसीय सम्मेलन मुंबई में आयोजित किया गया था और जहां भारत के विभिन्न विशेषज्ञों और सरकारी संगठनों द्वारा साझे किए गए अनुभव के आधार पर संसदीय अनुसूचित जनजाति जनजातीय क्लस्टर विकास परियोजना का विचार प्रस्तुत किया गया है। और इस योजना के कार्यान्वयन हेतु लोकसभा और राज्यसभा के 40 जनजातीय सांसदों द्वारा भारत के 15 राज्यों से उनचास समूहों का चयन किया गया है। क्या किया गया है? चयन किया गया है। अगली खबर है आपकी 13 मई 2022 को पर्यावरण मंत्री हरदीप सिंह डंग को यूएनडीपी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के प्रतिनिधि श्रीनिवास ने बताया कि यूएनडीपी मध्य प्रदेश में 75 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र केंद्र को सौर ऊर्जाकृत करने के साथ डिजिटलाइज मॉनिटरिंग सिस्टम लगाएगी। अब आप लोग कहोगे कि ये यूएनडीपी होता क्या है? इस तरह के जो भी संगठन है, चाहे रा, चाहे राष्ट्रीय हो या अंतर्राष्ट्रीय हो, इनके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रखिएगा। इनसे क्वेश्चंस हर साल पूछे जाते हैं। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात करें तो 22 नवंबर 1965 में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। यूएनडीपी के प्रतिनिधि श्रीनिवास ने बताया कि यूएनडीपी ने मध्य प्रदेश सहित भारत के 10 राज्यों में सौर ऊर्जा और पर्यावरण संरक्षण की कार्य करने का निर्णय लिया है और यूएनडीपी देश में 15 electrical electric vehicle charging station भी स्थापित करेगी और जिसमें से अधिकांश इंदौर में होंगे और ग्रामीण क्षेत्रों में 15 सोलर कोल्ड स्टोरेज और 50 सूक्ष्म एवं लघु उद्योग इकाई में एनर्जी ऑडिट हो करेगी। और यूएनडीपी द्वारा भारत के लिए निर्धारित लक्ष्य में से करीब 12 करोड़ रुपए मध्य प्रदेश के कार्यों के लिए निर्धारित किए गए हैं। इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल प्रशिक्षण में 500 से लेकर 10,000 तक युवा लाभान्वित होंगे। इसमें माफ करिए 500 से लेकर आप देखेंगे 1000 युवा, कितने? 500 से 1000। अगली खबर है, हाल ही में इंदौर की युवा कंप्यूटर इंजीनियरिंग सानिया जायसवाल और लोकांत जैन ने मिलकर अभय परिमिति डिवाइस बनाई है जो 20 सेकंड में कंप्लीट हेल्थ चेकअप कर सकती है। 20 सेकंड में सानिया जायसवाल ने कोरोना की भयानकता के समय इस डिवाइस को बनाने का निर्णय लिया था। यह डिवाइस कुछ ही पलों में न सिर्फ पल्स रेट, ऑक्सीजन सेचुरेशन बल्कि ब्लड प्रेशर के साथ ही बॉडी टेम्परेचर और रेस्पिरेटरी रेट रिकॉर्ड कर स्क्रीन शो कर सकती है। और सानिया 100 अभय परिमिति डिवाइस को स्मार्ट सिटी हॉस्पिटल और 100 डिवाइस को आंध्र प्रदेश शासन को उपलब्ध कराने के लिए पायलट प्रोजेक्ट पर काम कर रही है। मेड इन इंदौर डिवाइस संक्रमण अलर्ट के अलावा रेस्पिरेटरी रेस्पिरेटरी रेड अलर्ट और ब्लड प्रेशर अलर्ट करने में भी सक्षम है। इसमें नई नई तकनीकें आती हैं, खोज होती रहती है, मालूम चलता रहता है। अगली खबर है आपकी 13 मई 2022 को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा इंदौर में आयोजित स्टार्टअप कॉन्क्लेव में वर्चुअल माध्यम से मध्य प्रदेश की नई स्टार्टअप पॉलिसी लॉन्च की गई है। और इसमें आप देखिए मध्य प्रदेश स्टार्टअप नीति और कार्य योजना कार्य कार्यान्वयन योजना 2022 को आत्मनिर्भर भारत और आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के उद्देश्यों की पूर्ति के दृष्टिकोण लागू की गई है। और हमारे प्रधानमंत्री साहब आत्मनिर्भरता पर काफी जोर देते हैं, आत्मनिर्भरता की बात करते रहते हैं कि आप लोग भी आत्मनिर्भर बनिए। और इसमें उत्पाद आधारित स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए विशेष वित्तीय और गैर वित्तीय सुविधाओं का समावेशन किया गया है। और स्टार्टअप इंडिया में भारत सरकार में पंजीकृत एवं मान्यता प्राप्त स्टार्टअप में 100% विकास दर प्राप्त करने के साथ ही कृषि और खाद्य क्षेत्र में स्टार्टअप इंडिया भारत सरकार में पंजीकृत एवं मान्यता प्राप्त स्टार्टअप में 200% विकास दर प्राप्त करना प्रमुखता से शामिल है इसमें। और नीति के तहत अगर कोई नया उद्यम किराए की जगह पर चल रहा है तो उसे राज्य सरकार हर माह पाँच हजार रुपये किराए के लिए देगी। और सेलेक्टेड स्टार्टअप को अधिकतम 25 कर्मचारियों के लिए प्रति माह पाँच हजार रुपये का मासन मासिक वेतन भत्ता भी दिया जाएगा। और नीति के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए नीति में निम्न पांच स्तंभों का अनुसरण किया गया है। इसमें कौन कौन है? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस सहित संस्थागत सहयोग, उत्पाद आधारित स्टार्टअप को प्रोत्साहन, नवाचार उद्यमशीलता को बढ़ावा देना, विपणन विपणन सहयोग और वित्तीय एवं गैर वित्तीय सहायता उपलब्ध कराना। तो नई स्टार्टअप नीति हो गई। चलिए आगे चलते हैं, आप देखेंगे सोलह मई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मुख्यमंत्री निवास कार्यालय से सिंगल क्लिक द्वारा प्रदेश के सभी जिलों के श्रमिक परिवारों को संबल योजना में पाँच सौ तिहत्तर करोड़ उनतालीस लाख रुपए राशि का अंतरण किया है। और संबल 2.0 योजना 2018 में प्रारंभ की गई थी। संबल योजना का ही परिवर्तित रूप है। और संबल 2.0 के तहत नवीन पंजीयन प्रक्रिया में प्रदेश के लाखों तेंदुपत्ता संग्राहकों को भी संगठित श्रमिक के रूप में शामिल किया गया है। साथ ही में इसमें बे भी बेश्रमिक भी नए सिरे से आवेदन कर सकेंगे जिन्हें पूर्व में आपात घोषित कर दिया गया था। और असंगठित क्षेत्र के लाखों श्रमिकों को अनुग्रह सहायता योजना में दुर्घटना में मृत्यु हो जाने पर परिवार को चार लाख रुपए की राशि दी जाती है। और सामान्य दिशा में दशा में आप देखिए मृत्यु होने पर भी दो लाख रुपए और स्थायी अपंगता पर दो लाख रुपए और आंशिक अपंगता पर एक लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं। अंतिम संस्कार सहायता के रूप में पाँच हजार रुपये की राशि दी जाती है। और योजना के तहत जो महिलाएं प्रसव के समय पर्याप्त आराम नहीं कर पाती हैं उन्हें योजना में सोलह हजार रुपये की राशि दी जाएगी। और प्रसव की पूर्व दी जाने वाली सहायता पहले चार हजार और प्रसव के पश्चात दी जाने वाली सहायता राशि बारह हजार रुपये होगी, ये भी याद रखिएगा। और योजना के पात्र वे सब श्रमिक हैं जिन्हें भविष्य निधि, कर्मचारी राज्य बीमा योजना, ग्रेच्युटी आदि सामाजिक सुरक्षा का लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है, लाभ नहीं मिल रहा है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये सत्रह मई 2022 को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम पर खेले गए बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में हॉकी एसोसिएशन उड़ीसा ने कर्नाटक को दो जीरो से हराकर खिताब जीता है। कहाँ खेला गया था? मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में खेला गया था, भोपाल में। इसमें कौन जीता है बताइए? उड़ीसा जीता है, ठीक है, कर्नाटक को हराया है। और बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का आयोजन 6 से सत्रह मई 2022 तक भोपाल के मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में किया गया था, जिसमें लगभग 27 राज्यों के खिलाड़ियों ने भाग लिया था। और टूर्नामेंट खेल में खेले गए फाइनल मुकाबले में उड़ीसा के लिए पूनम बारला ने चौंतीसवें और असीम कंचन वाला ने उनसठवें मिनट में गोल दागे हैं। वह तीसरे स्थान के मुकाबले झारखंड ने हरियाणा को तीन दो से हराया। दीप्ति टोप्पो, अलबेला रानी टोप्पो और बेटन डोंग डोंग ने झारखंड के लिए गोल किए। हरियाणा के लिए अमनदीप कौर और भारती सरोहा ने गोल दागे हैं। आगे चलते हैं अगली खबर की तरफ। सत्रह मई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने होटल आमेर गेंस में उद्यानिकी एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग द्वारा नीदरलैंड एम्बेसी के सहयोग से हुए इंटरनेशनल टोमेटो कॉन्क्लेव 2022 को वर्चुअली संबोधित किया है। और कॉन्क्लेव में मुख्यमंत्री ने कहा है कि उद्यानिकी फसलों के विस्तार के लिए केंद्र शासन द्वारा संचालित योजनाओं के साथ फल पौधरोपण, व्यावसायिक उद्यानिकी फसलों को संरक्षित खेती को प्रोत्साहन, उद्यानिकी के विकास के लिए यंत्रीकरण को प्रोत्साहन, मसाला क्षेत्र विस्तार, खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों के लिए विकास, बागवानी तथा खाद्य प्रसंस्करण और उद्यानिकी फसलों के लिए कोल्ड स्टोरेज अधोसंरचना विकास हेतु योजनाएं चलाई जा रही हैं। और मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में ग्यारह विविध कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न फसलों के उत्पादन में मध्य प्रदेश अग्रणी स्थान पर है। संतरा संतरा और धनिया बीज उत्पादन में प्रदेश देश में प्रथम स्थान है। और साथ ही अमरूद, टमाटर, प्याज, फूल गोभी, हरी मिर्च, मटर, लहसुन, नींबू आदि के उत्पादन में मध्य प्रदेश देश के अग्रणी राज्यों में शामिल है। उन्होंने ये भी कहा कि इंटरनेशनल टोमेटो कॉन्क्लेव 2022 में प्रदेश में टमाटर फसल और उसके निर्यात, भंडारण, प्रसंस्करण को बढ़ावा बढ़ाने में महत्वपूर्ण सिद्ध होगा और राज्य सरकार विशेषज्ञों द्वारा विकसित रणनीति का शत प्रतिशत क्रियान्वयन सुनिश्चित करेगी। और इसमें आप देखिए प्रदेश की एक जिला एक उत्पाद योजना में ग्यारह जिलों को विशेष रूप से टमाटर उत्पादन के लिए चुना गया है। और टमाटर के साथ आप देखिए फल, फूल, सब्जी, मसाला, औषधि और सुगंधित फसलों की खेती और उनके प्रसंस्करण एवं व्यापार की अपार संभावनाएं हैं। क्या है? अपार संभावनाएं हैं।
अगली खबर देखते हैं। ये 18 मई 2022 को ग्रेटर नोएडा में इंडिया एक्सपो सेंटर में आयोजित दक्षिण एशिया ट्रेवल टूरिज्म एक्सचेंज एक्सचेंज 2022 में केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्रीपद नायक ने मध्य प्रदेश पर्यटन स्टॉल का उद्घाटन किया है। और टूरिज्म बोर्ड के इवेंट एंड मार्केटिंग उपनिदेशक युवराज पंडोल पाडोली ने बताया कि इस वर्ष प्रदेश स्टॉल का साइज बढ़ाने के साथ सूचना संचालित दृष्टिकोण के साथ सभी आगंतुकों के को पर्यटन से संबंधित सभी गतिविधियों की जानकारी प्रदान की जा रही है। और विश्व स्तर पर यात्रा व्यापार मेलों में आमने सामने बैठकों, खरीदारों, विक्रेताओं के बीच नेटवर्किंग के लिए यह महत्वपूर्ण वार्षिक अवसर है। और आप देखेंगे इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा कि जो आपका दक्षिण एशिया टेबल टूरिज्म एक्सचेंज है एस ए टी टी, यात्रा पर्यटन और आतिथ्य उद्योग के साथ राष्ट्रीय और राष्ट्रीय पर्यटन बोर्ड के घरेलू अंतर्राष्ट्रीय खरीदारों एवं पेशेवरों के लिए एक व्यापक बी टू बी प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करता है। यह अपनी प्रतिष्ठा के अनुरूप खरीदारों, पेशेवरों को एकत्रित होने और व्यापार करने के लिए एक मंच प्रदान करता है। और मध्य प्रदेश पर्यटन की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है। और मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट ऑफ इंडिया के साथ साथ लेपर्ड स्टेट और घड़ियाल स्टेट भी का भी गौरव प्राप्त है। यहाँ बांधवगढ़ नेशनल पार्क में टाइगर देखने से लेकर खजुराहो के मंदिर की मूर्तियों में वास्तविक भारत को खोजा जा सकता है। भारत को तो आप देखते हैं सोया प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं आप लोग। अगली खबर है आपकी 19 मई 2022 को भोपाल में संस्कृति बचाओ मंच के अध्यक्ष चंद्रशेखर तिवारी ने गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा को एक ज्ञापन सौंपा, जिसमें जामा मस्जिद में शिव मंदिर होने का दावा किया गया है। ये तो आप देखिए देश भर में चल रहा है ये मामला। यहाँ आप लोगों को एक कानून बताता हूँ, एक अधिनियम बताता हूँ, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 में। एक आप देखिए हमारे देश में जो राम मंदिर का मामला, बाबरी मस्जिद का मामला आ रहा है, इसने दो समुदाय के बीच कितनी बड़ी खाई पैदा कर दी। दंगे हुए, आप देखते हैं आतंकी हमले भी हुए, और उसके बाद आप देखिए एक कानून बनाया गया और इस धार्मिक स्थल कानून भी कह देते हैं। इस कानून में कहा गया कि 15 अगस्त 1947 के पहले जो कुछ भी हुआ हो, चाहे वो मस्जिद तोड़ी गई हो, मंदिर तोड़े गए हो या किसी और धार्मिक स्थल तोड़े गए हो, सबको भूल जाना होगा। 15 अगस्त 1947 की डेट तय की गई, तारीख तय की गई और कहा गया कि इसके इस दिन जहां जो मंदिर था वहां मंदिर रहेगा, जहां मस्जिद थी वहां मस्जिद रहेगा, किसी भी धार्मिक स्थल में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इस कानून को ही चुनौती दी गई है। संस्कृति बचाओ मंच के अध्यक्ष चंद्रशेखर तिवारी के अनुसार अंग्रेजों के भोपाल स्टेट गजेटियर 1908 में मस्जिद में शिव मंदिर होना बताया गया है, जबकि इसके 50 साल के बाद उन्नीस सौ अट्ठावन में मस्जिद का वक्फ रजिस्ट्रेशन हुआ था। भोपाल की पहली महिला शासक कुदसिया बेगम ने 1832 से आप देखें अठारह सौ सत्तावन के बीच यह मस्जिद बनवाई थी और जिसका जिक्र उनकी पुस्तक हयात कुदसी में किया गया है। इस पुस्तक में भी मस्जिद में शिव मंदिर होना बताया गया है और नौ मर नौ बर मीटर वर्गाकार ऊंची जगह पर निर्मित यह मस्जिद भी दिल्ली की जामा मस्जिद की तरह ही चारों एक पद्धति पर आधारित है।
और मस्जिद के चारों कोनों पर हुजरे बने हैं, अंदर बाड़ा आंगन है। मस्जिद का प्रार्थना स्थल अर्ध स्तंभ और स्वतंत्र स्थल पर आधारित है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये आप देखें, हाल ही में गैर सरकारी संगठन child rights and you cry द्वारा state status report on missing children नामक रिपोर्ट जारी की गई, जिसके अनुसार मध्य प्रदेश 2021 में मध्य प्रदेश में बच्चों की गुमशुदगी के सर्वाधिक मामले दर्ज किए गए हैं। और रिपोर्ट के अनुसार मध्य प्रदेश में वर्ष 2020 में बच्चों की गुमशुदगी के आठ हज़ार सात सौ इक्यावन मामले की तुलना में 2021 में दस हज़ार छह सौ अड़तालीस मामले दर्ज किए गए हैं और 2020 की तुलना में 2021 में गुमशुदगी के मामले में 26% की वृद्धि हुई है। और मध्य प्रदेश में गुमशुदगी के मामले में लड़कों के मुकाबले लड़कियों की संख्या लगभग पाँच गुना रही है। और प्रदेश में गुमशुदगी के मामले में सर्वाधिक संख्या इंदौर, भोपाल, धार, जबलपुर, रीवा जिले में देखी गई है। चाइल्ड राइट्स एंड यू एक भारतीय गैर सरकारी संगठन है जो बच्चों के अधिकारों को सुनिश्चित करने की दिशा में काम करता है। और संगठन की शुरुआत उन्नीस सौ उन्यासी में एयर इंडिया के परस, परसर रेफर कपूर ने की थी। और आप देखते हैं जो अपहरण कर लिए जाते हैं, किडनैप कर लिए जाते हैं बच्चों को, गलत जगह भेज दिया जाता है, भीख मांगने में लगा दिया जाता है। तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि बड़ी ध्यान देना होता है। और सोचिए दस हज़ार छः सौ अड़तालीस एक साल में बहुत बच्चे होते हैं। तो एक खबर भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। अगली खबर है आपकी 23 मई 2022 को मध्य प्रदेश के महिला बाल विकास संचालक डॉक्टर राम राव भोसले ने बताया कि एडॉप्ट इन आंगनबाड़ी में अब तक तिरानवे हजार बत्तीस आंगनबाड़ी केंद्रों पर सहयोग के लिए एक लाख दो सौ पैंतीस विभिन्न संस्थाओं व्यक्तियों द्वारा पंजीयन करवाया गया है। ये आप देखिए, अडॉप्ट इन आंगनबाड़ी कार्यक्रम आंगनबाड़ियों को मजबूत सशक्तिकरण के लिए लाया गया था। आंगनबाड़ी के केंद्रों के उन्नयन और उसमें जन सहयोग की संकल्पना को साकार करने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा एडॉप्ट इन आंगनबाड़ी अभियान प्रारंभ किया गया है। अडॉप्ट इन आंगनबाड़ी में सहयोगकर्ता और दानकर्ता दानदाता केंद्रों की आधारभूत आवश्यकताओं, बच्चों की व्यक्तिगत आवश्यकता और स्वास्थ्य एवं पोषण व्यवस्थाओं में सहयोग पर अपनी सहभागिता कर सकते हैं। और याद रहे, प्रदेश में लगभग संतानवे हजार एक सौ पैंतीस आंगनबाड़ी और मिनी आंगनबाड़ी संचालित है और जिनके माध्यम से छह वर्ष तक के बच्चों, गर्भवती एवं धात्री माता माताओं को स्वास्थ्य एवं पोषण सेवाएं तथा तीन से आप देखें छह वर्ष की आयु वर्ग के बच्चों को शाला पूर्व शिक्षा प्रदान की जा रही है। और डॉक्टर भोसले ने बताया कि सहयोगकर्ताओं द्वारा पोषण और सुपोषण घटक में बच्चों के माध्यम मध्यम एवं गंभीर कुपोषण निवारण के लिए थेरेपेटिक न्यूट्रिशन एवं दवाइयों हेतु एक करोड़ अंठानवे लाख रुपए का सहयोग प्राप्त होता है। ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखें कब की है, 24 मई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में तीन नवीन पुरस्कार मध्य प्रदेश गौरव सम्मान, मुख्यमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार शासकीय योजनाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए और मुख्यमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार नवाचार हेतु को संचालित किए जाने के प्रस्ताव का अनुमोदन किया है।
और मंत्रिपरिषद द्वारा अनुमोदित ये पुरस्कार प्रतिवर्ष मध्य प्रदेश की स्थापना दिवस एक नवंबर को दिया जाएगा। और मध्य प्रदेश के गौरव सम्मान की बात करें तो प्रदेश के नागरिक संस्थाओं, नागरिक और संस्थाओं को विभिन्न श्रेणियों में उनके द्वारा किए गए असाधारण कार्यों के लिए दिए जाएंगे और प्रतिवर्ष कुल दस पुरस्कार दिए जाएंगे और प्रति पुरस्कार पांच लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी और एक ही कार्य क्षेत्र या श्रेणी में एक से अधिक व्यक्तियों के पात्र होने पर पुरस्कार राशि बराबर वितरित की जाएगी। केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी आवेदन कर सकेंगे इसके तहत। और मुख्यमंत्री उत्कृष्टता पुरस्कार टीम शासकीय योजनाओं के क्रियान्वयन में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए जिला प्रशासन की टीम को दिया जाएगा और विभिन्न श्रेणियों में कुल पांच पुरस्कार दिए जाएंगे और प्रत्येक श्रेणी में दस लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी इसमें। और तीसरा है मुख्यमंत्री उत्कृष्टता नवाचार पुरस्कार। ये शासकीय योजनाओं के नवाचार के लिए शासकीय सेवकों को दिया जाएगा। विभिन्न श्रेणियों में कुल पंद्रह पुरस्कार दिए जाएंगे और प्रत्येक श्रेणी में एक लाख रुपए की सम्मान राशि दी जाएगी और एक ही कार्यक्षेत्र या श्रेणी में एक से अधिक शासकीय सेवक को पात्र होने पर पुरस्कार राशि बराबर बराबर वितरित हो जाएगी। ये भी आपको देखने को मिलेगा इसमें। अगली खबर है आपकी, तेईस मई 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मध्य प्रदेश ग्रामीण सीमांत छोटे किसान भूमिहीन कृषि श्रमिक ऋण विमुक्ति विधेयक 2022 के प्रारूप के अनुमोदन के निर्णय के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। और जब मंत्रिपरिषद की बैठक होगी तो कुछ निर्णय तो लिए ही जाएंगे। मंत्रिपरिषद की बैठक में वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए निर्धारित दरों पर विभिन्न श्रेणियों में उपभोक्ताओं को सोलह हजार चार सौ चौबीस करोड़ अठारह लाख रुपए की सब्सिडी देने का निर्णय लिया गया है। और यह प्रदेश के घरेलू उपभोक्ताओं के लिए कृषि गृह ज्योति योजना में ज्योति योजना में स्वीकृत पांच हजार आठ पांच हजार पांच सौ चौरासी करोड़ चालीस लाख रुपए की सब्सिडी के अतिरिक्त इसके एवज में विद्युत वितरण कंपनियों को सब्सिडी दी जाएगी। और मंत्रिपरिषद ने भारत सरकार द्वारा संचालित प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में किसानों को फसल हानि क्षति होने पर वित्तीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से सत्रह हजार बहत्तर करोड़ तीस लाख रुपए का वित्तीय आकार निर्धारित करते हुए इसे निरंतर बनाए रखने का निर्णय भी लिया है। और इसमें आप देखिए, इसमें दो हज़ार बाईस बीस इक्कीस से दो हज़ार बाईस तेईस तक के लिए आठ हज़ार चार सौ दस करोड़ रुपए की केंद्रांश और आठ हज़ार चार सौ दस करोड़ रुपए की राज्यांश और राज्यांश राशि का तीन प्रतिशत प्रशासनिक व्यय राशि रुपए दो सौ बावन करोड़ तीस लाख रुपए शामिल है। इसमें केंद्र और राज्य के हिस्से की बात हो रही है। मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में नवीकरण नवकरणीय ऊर्जा से उत्पादित विद्युत की निकासी के लिए Madhya Pradesh power transmission company द्वारा ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर परियोजना में किए जा रहे पोषण कार्यों के वित्त पोषण हेतु मेसर्स के एफ डब्ल्यू जर्मनी से स्वीकृत ऋण राशि एक सौ चौबीस मिलियन यूरो का संपूर्ण उपयोग करने की सहमति भी दी है। और मंत्रिपरिषद द्वारा सिंगाजी ताप विद्युत परियोजना द्वितीय चरण जिला खंडवा टू इंटू छह सौ साठ मेगावाट की पुनरीक्षित लागत सात हजार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए का अनुमोदन किया है। और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश ग्रामीण सीमांत छोटे किसान भूमिहीन कृषक श्रमिक ऋण विमुक्ति विधेयक 2022 के प्रारूप और मध्य प्रदेश की भू राजस्व संहिता संशोधन अध्यादेश 2022 का अनुमोदन किया है। और मंत्रिपरिषद ने रामपुरा मनासा सूक्ष्म उद्वहन सिंचाई परियोजना को प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की है और परियोजना की लागत राशि बारह सौ आठ करोड़ नवासी लाख रुपए है और इस परियोजना की रबी के लिए सिंचाई क्षमता पैंसठ हजार चार सौ हेक्टेयर होगी और परियोजना से मनासा तहसील के 215 ग्रामों के कृषकों को सिंचाई सुविधा का लाभ प्राप्त होगा इसके तहत। आगे चलते हैं हम लोग अगली खबर की तरफ। हाल ही में ग्वालियर में जीवाजी राव जीवाजी विश्वविद्यालय में की M S C M S C food technology की छात्रा चांदनी रॉय ने चॉकलेट प्रेमियों के लिए इम्यूनिटी बूस्टर प्रोबायोटिक अर्क चॉकलेट बनाई है। इनका नाम है चांदनी रॉय। इस चॉकलेट में चांदनी रॉय ने प्रोबायोटिक का इस्तेमाल किया है तथा शक्कर की मात्रा न्यूनतम रखी गई है। सेहतमंद प्रो प्रोबायोटिक चॉकलेट में कोको पाउडर, मिल्क पाउडर, नारियल तेल और probiotic Lactobacillus bulgaricus, Lactobacillus casei, Lactobacillus acidophilus का इस्तेमाल किया गया है। और चांदनी रॉय ने बताया कि प्रोबायोटिक डार्क चॉकलेट खाने के बहुत फायदे हैं और डार्क चॉकलेट में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट ब्लड प्रेशर को सामान्य करते हैं और हृदय में क्लॉटिंग के रिस्क को कम करते हैं। और चॉकलेट में पाए जाने वाले फिलोन फ्लेवोनाइड त्वचा से हानिकारक किरणों को रोकने में मदद भी करते हैं, ये भी देखने को मिलता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये 25 मई 2022 को मध्य प्रदेश के नवीन एवं नवकरणीय ऊर्जा मंत्री हरदीप सिंह डंग ने कहा है कि प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान कुसुम ए में अब परफॉर्मेंस गारंटी 5 लाख रुपए प्रति मेगावाट से घटाकर 1 लाख रुपए कर दी गई है। और हरदीप सिंह डंग ने यह जानकारी ऊर्जा भवन में कुसुम आके इकहत्तर कृषकों को लेटर ऑफ अवार्ड वितरित करते हुए दी है। और कार्यक्रम में छह विकासकों विकासकों द्वारा Madhya Pradesh power management company के मध्य विक्रय क्रय अनुबंध का भी आदान प्रदान किया है। और इसमें आप देखिए मंत्री ने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री सोलर पंप योजना में एक हज़ार ऐसे किसानों के खेतों पर सोलर पंप लगाने का काम प्राथमिकता से शुरू किया जा रहा है जहां विद्युत की उपलब्धता नहीं है। और प्रदेश में पचास हजार किसानों के खेत पर सोलर पंप लगाने के लक्ष्य निर्धारित किए जा रहे हैं और इससे बिजली डीजल का खर्चा बचने के साथ आठ घंटे बिजली मिलने से किसानों के अन्य कार्य भी सफलतापूर्वक पूरे हो सकेंगे। और नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा 2019 से प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा उत्थान महाअभियान कुसुम आ योजना लागू की गई और जिसके तहत कृषि पंपों के सौरी सौरीकरण के लिए 60 प्रतिशत तक अनुदान दिया जाता है। और इस योजना को राज्य सरकार के विभागों द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है और जिसे किसानों को केवल बाकी का 40 प्रतिशत ही विभाग को जमा करना होता है। क्या करना होता है? जमा करना होता है।
अगली खबर है आपकी 26 मई 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने राज्य सरकार द्वारा प्रस्तावित मध्य प्रदेश नगर पालिक विधि संशोधन अध्यादेश 2022 को अपनी मंजूरी दी है। और यह देश राज्य में नगर परिषदों परिषदों और नगर पंचायतों के अध्यक्ष उपाध्यक्षों के उपाध्यक्षों के अप्रत्यक्ष चुनाव को भी निर्धारित करता है। अध्यादेश को मंजूरी मिलने के बाद अब नगर निगमों और बड़े शहरों के महापौर सीधे लोगों द्वारा चुने जाएंगे, जबकि नगर परिषदों और नगर पंचायतों छोटे शहरों के अध्यक्ष उपाध्यक्ष निर्वाचित नगर सेवकों द्वारा चुने जाएंगे। और गजट अधिसूचना प्रकाशित होने के बाद यह प्रस्ताव कार्यान्वयन के लिए राज्य चुनाव आयोग को भेजा गया है। और राज्य में कुल आप देखें 413 शहरी स्थानीय निकाय, जिनमें सोलह नगर निगम, निन्यानवे नगर परिषद और दो सौ अंठानवे नगर पंचायतें शामिल हैं। और सुप्रीम कोर्ट में हाल ही में ने हाल ही में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में स्थानीय चुनाव में अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए आरक्षण की अनुमति दी थी, जिसमें आप देखें तेईस सौ से अधिक ऐसे निकाय तेईस हजार से अधिक ऐसे निकायों में चुनाव कराने का मार्ग प्रशस्त हुआ जो पिछले दो वर्षों से निर्वाचित प्रतिनिधियों के बिना काम कर रही थी। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, ये आप देखेंगे कब की है, उनतीस मई 2022 को मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह ने कलेक्टर जिला निर्वाचन अधिकारियों को नगरीय निकायों त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचन 2022 के लिए मतदाताओं को मतदान के प्रति जागरूक करने और मतदान की अपील और आयोग द्वारा किए गए नवाचारों की जानकारी देने के लिए मतदाता जागरूकता अभियान प्रारंभ करने का निर्देश दिया है। और आप बताइए मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? जो आप देखते हैं सरपंच के हों, प्रधान की बात कर रहा हूँ, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, ये सभी चुनाव इसी मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग के द्वारा होता है। और मध्य प्रदेश में जो विधानसभा के चुनाव होते हैं, लोकसभा के चुनाव होते हैं, जो आपके राज्यसभा के चुनाव होते हैं, इनके लिए भारतीय निर्वाचन आयोग है, वो भी संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत उसकी स्थापना की गई है और 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त उसके सुकुमार सेन थे और उन्होंने अधिकारियों को मतदाता जागरूकता अभियान के तहत मतदाताओं को प्रेरित जागरूक करने के लिए स्थानीय महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों से कुछ विद्यार्थियों को जो कि नेतृत्व प्रदान कर सकते हैं को कैंपस एम्बेसडर नियुक्त करने का निर्देश भी दिया है। कैंपस एम्बेसडर का चयन जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा उसकी निष्पक्ष, स्वच्छ, गैर राजनीतिक छवि को चिन्हित कर महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों के प्रचार उप कुलपति द्वारा प्रदान की गई सूची के आधार पर किया जाएगा। जिला निर्वाचन अधिकारी अपने स्तर पर एनसीसी, एनएसएस के सहयोग से भी नियुक्ति कर सकते हैं। और कैंपस एम्बेसडर का चयन केवल एक शैक्षणिक सत्र के लिए किया जाएगा। सह शिक्षा और महा सह शिक्षा महाविद्यालयों में दो कैंपस एम्बेसडर, एक छात्र एक छात्रा का चयन किया जाएगा। कैंपस एम्बेसडर की संबद्धता किसी भी राजनीतिक दल या उसकी संलग्नता किसी राजनीतिक गतिविधि में नहीं होना चाहिए। कैंपस एम्बेसडर के परिवार का संबंध किसी भी राजनीतिक दल या राजनीतिक गतिविधि में से नहीं होना चाहिए। कैंपस एम्बेसडर के विरुद्ध आचरण और व्यवहार संबंधी किसी भी तरह की शिकायत प्राप्त होने की स्थिति में संस्था प्रमुख तत्काल जांच कर उपयुक्त कार्रवाई करेंगे और प्रत्येक कैंपस एम्बेसडर का पुलिस सत्यापन जिला प्रशासन द्वारा किया जाना अनिवार्य है।
और कैंपस एम्बेसडर मतदाताओं को मतदान की प्रक्रिया, स्थितियों और आयोग द्वारा किए गए विभिन्न नवाचारों आदि की जानकारी देंगे। स्काउट गाइड और राष्ट्रीय सेवा योजना, राष्ट्रीय कैडेट कोर और अशासकीय संगठनों के साथ समन्वय कर मतदाता जागरूकता में उनका सहयोग प्राप्त करेंगे। और मतदाता जागरूकता अभियान की गतिविधियों के संचालन के लिए सक्रिय सदस्यों का एक दल बनाकर मतदाताओं को जागरूक करेंगे। और जिला निर्वाचन अधिकारी कैंपस एम्बेसडर की नियुक्ति के पश्चात उन्हें उनकी भूमिका, दायित्व, उनके द्वारा किए जाने वाले कार्यों, गतिविधियों, लक्ष्यों, संभावित उपलब्धियों, कार्य कार्य योजना से अवगत कराएंगे, उन्हें संक्षिप्त प्रशिक्षण प्रदान करेंगे। जिला निर्वाचन अधिकारी कैंपस एम्बेसडर को मतदाता जागरूकता अभियान कार्य के लिए यथा योग्य सामग्री, मार्गदर्शन और सहयोग देंगे। और जिला निर्वाचन अधिकारी समय समय पर संपन्न की जाने वाली विभिन्न गतिविधियों का आकलन करेंगे और प्रतिवेदन प्राप्त करेंगे। सेंस की गतिविधियों के लिए नियुक्त किए गए नोडल अधिकारी समय समय पर प्रतिवेदन फोटोग्राफ्स सहित आयोग को भेज सकेंगे। और जिला स्तर पर उत्कृष्ट कार्य करने वालों वाले कैंपस एम्बेसडर को चिन्हित कर उनके नाम की अनुशंसा की जाएगी और राष्ट्रीय पर्व पर आयोजित समारोह प्रशस्ति पत्र प्रदान कर सम्मानित भी किया जाएगा। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इकतीस मई 2022 को राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह ने बताया कि नगरीय निकाय निर्वाचन में पहली बार पार्षद पदों के लिए निर्वाचन व्यय लेखा का प्रावधान किया गया है और व्यय लेखा संधारण पर्यवेक्षण के लिए रिटर्निंग ऑफिसर कार्यालय में निर्वाचन हेल्प डेस्क स्थापित करने का निर्देश भी दिए गए हैं। और इसके पहले महापौर एवं अध्यक्ष पद के उम्मीदवारों के व्यय लेखा संधारण का संधारण किया जाता था। पार्षद पदों के निर्वाचन व्यय की अधिकतम सीमा नगर निगम में जनगणना 2011 के अनुसार 10 लाख से अधिक जनसंख्या पर आठ लाख पचहत्तर हजार और 10 लाख से कम जनसंख्या पर तीन लाख पचहत्तर हजार है। और नगर पालिका पार्षदों में 1 लाख से अधिक जनसंख्या पर दो लाख पचास हजार और पचास हजार से एक लाख तक की जनसंख्या पर एक लाख पचास हजार और पचास हजार से कम जनसंख्या पर पार्षदों के निर्वाचन व्यय की अधिकतम व्यय सीमा एक लाख रुपए की गई है। वहीं 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर निगमों में 35 लाख और 10 लाख से कम जनसंख्या वाले नगर निगमों में महापद महापौर पद के अभ्यर्थियों अभ्यर्थियों के निर्वाचन व्यय की अधिकतम सीमा 15 लाख रुपए निर्धारित की गई है। इससे कहीं अधिक आप देखते खर्च करते हैं वो। तो इस तरह से आप देखें मई 2022 में जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटी है उनके बारे में एक ओवरव्यू ले लिया हम लोगों ने। अगली क्लास में हम लोग जून 2022 में जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटी थी उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। आपके कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ है, मेहनत करते रहिए आप लोग।